आगरा के थाना ताजगंच से हंगामे के तस्वीरे सामने आई हैं जहां मामला बढ़ता देख पुलिस ने गुस्साई लोगों पर लाठी चार्च कर दिया दरसल तोरा चोकी के पास पुलिस ने मास से लदे दो ट्रकों के साथ दो लोगों को गिरफतार किया था लेकिन जैसे ही अफाफ फैली के ट्रक में गौमास है तब ही स्थानी लोग उगर हो गए और मौके पर पहुंच कर हंगामा करने लगे जिस पर पुलिस ने उन पर लाठ हालातों पर काबू पालिया गया है लेकिन इलाके में तनाव अभी भी बरकरार है जिसके चलते भारी सुरक्षा बल इलाके में तैनात किया गया है वहीं पुलिस ने अब मास को जांच के लिए भी भेज दिया है गौमास को लेकर पहले भी अफवाहों को बल मिलता रहा है और बड़ी-बड़ी घटनाएं हो चुकी है ऐसे में ताज नगरी आगरा में कोई बड़ी घटना ना हो जाए उसके लिए पुलिस ने सुरक्ष्या विवस्ता कड़ी करती है देखते ने एडी बिलाइव